Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the cost price when selling price is equals to 5600 and loss is equals to six two by three percent. सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, फाइंड। क्या फाइंड करना है अपन को? CP फाइंड आउट करना है। CP मतलब कॉस्ट प्राइस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। और यहाँ पे डेटा क्या क्या दे रखा है, when selling price is equals to 5600, selling price दे रखा है 5600 और यहाँ पे लॉस, लॉस परसेंट कितनी दे रखी है, six two by three percent दे रखी है। ये आपको फ्रैक्शन में दे रखी है, अपन इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, नंबर विद डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे अपन, अपन को, अपन बेसिकली इजी तरीके से कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। जो, जो, तो जो जो डेटा दे रखा है मैं यहाँ पे एक बार लिख लेता हूँ। सेलिंग प्राइस कितना दे रखा है, रुपीज़ फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड दे रखा है और साथ में क्या दे रखा है अपन को, लॉस परसेंट दे रखी है, ठीक है। प्रॉफिट अगेन परसेंट नहीं है, लॉस परसेंट है। कितनी दे रखी है, six two by three, six two by three दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे अपन को बोला है find the cost price find out करना है। अपन को बेसिकली सारा डेटा दे रखा है, बस अपन को फॉर्मूला में डालना है, फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करना है, अपन को अपना आंसर मिल जाएगा। उससे पहले अपन ये जो है six two by three loss percent, इसको अपन अच्छे तरीके से कन्वर्ट करते हैं पहले। तो ये हो जाएगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन प्लस टू ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइड बाई थ्री। वापस करके बताता हूँ, six, six into three, six one six, six three twelve, six three ज़ा एटीन, तो ये, ये आ गया सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस टू कितना होगा, ट्वेंटी हो जाएगा। तो ठीक है, sixteen, I mean eighteen plus two twenty, तो twenty divide by three as it is. तो ट्वेंटी डिवाइड बाई थ्री कितना होगा, ये बेसिकली हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स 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 आएगा, जो अपन लिख सकते हैं इसको सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। तो ये अपना बेसिकली लॉस परसेंट को, लॉस परसेंट कितनी मिली अपन को, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट मिली है, ठीक है। अभी अपन सीधा अपना फॉर्मूला लिखते हैं, selling price is equals to cost price into hundred, यहाँ पे क्या बोला लॉस परसेंट बोलिए ना, तो इसलिए यहाँ पे माइनस आ जाएगा, ठीक है। तो minus, minus loss percent, minus loss percent divided by hundred, ठीक है। अभी अपन को सारा डेटा पता है, अपन सब्स्टिट्यूट करेंगे, अपन को आंसर मिल जाएगा। अपन को basically cost cost price find out करना है, तो cost price as it is आ जाएगा। सेलिंग प्राइस की वैल्यू कितनी दे रखी है, five thousand six hundred, five thousand six hundred दे रखी है, एज इट इज़ लिख लेते हैं, into hundred minus loss percent कितनी है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, यहाँ पे अपन ने निकाला ना, ठीक है। फिर बाद में ये हो जाएगा डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अभी अपन क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो ये इससे hundred, hundred five thousand six hundred से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करते कैसे होगा, ये हो जाएगा five thousand six hundred into hundred is equals to cost price into hundred minus six point six seven, ठीक है। तो कैसे हो जाएगा, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और इसके दो जीरो एज इट इज़ आ जाएंगे, is equals to cost price, cost price into hundred minus six point six seven, कितना निकलेगा, ये निकलेगा नाइन्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री निकलेगा अपना, ठीक है। तो इसको करते हैं, therefore cost price is equals to, ये पहले आ जाएगा Five lakh sixty thousand divided by ninety three point three three. तो five lakh sixty thousand divide by ninety three point three three कितना होगा? ये बेसिकली आपका कुछ आ, कुछ इतना ऐसे निकलेगा six thousand point two one four ठीक है? तो कॉस्ट प्राइस नाइन्टी थ्री वन ज़ा ninety three ninety three six thousand six thousand ज़ा फाइव लाख सिक्सटी थाउज़ेंड। तो आप देख सकते हैं डेसिमल में है, ठीक है? तो ये राउंड ऑफ करके अपन इसको लिख सकते हैं सिक्स थाउज़ेंड रुपीज़, ठीक है? तो अपना बेसिकली कॉस्ट प्राइस की वैल्यू कितनी मिली है? रुपीज़ सिक्स थाउज़ेंड, ठीक है? So this is your answer.